हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से GDC eTUTOR में। मैं आप सभी के सामने मौजूद हूं एक नए फार्मेसी जॉब अपडेट के साथ और आज हम बात करने जा रहे हैं वेस्ट बंगाल गवर्नमेंट में आए हुए फार्मासिस्ट जॉब के बारे में। जी हाँ, देखिए समझिएगा, NHM डिपार्टमेंट से ये पोस्ट आई हुई है और उत्तर दिनाजपुर एरिया का ये पोस्ट है। इसके Official Website पर आपको लेकर चलता हूं जो है www.uttardinajpur.gov.in। इस वेबसाइट पर पहुंचिएगा, वहां जाते ही आपको नोटिस पर क्लिक करना है। नोटिस से आपको रिक्रूटमेंट पर जाना है। जैसे ही आप रिक्रूटमेंट पर पहुंचेंगे, यहां सबसे पहला एडवर्टाइजमेंट आपको देखने को मिल रहा है, advertisement for new recruitment of different post under NHM। अब देखिए कहां से पोस्ट आई हुई है, तो Office of the Chief Medical Officer of Health, यहां से पोस्ट आया हुआ है और यहां से आपको इनके Official Notification को डाउनलोड कर लेना है। तो चलिए डाउनलोड करते हैं, देखते हैं क्या है नोटिफिकेशन, किस तरीके से इन्होंने डिटेल किया है, तो कौन-कौन से पोस्ट आए हुए हैं। बहुत सारे यहाँ पर आपको पोस्ट देखने को मिल जाएंगे। बस हमें यहाँ बात करना है फार्मासिस्ट के बारे में। फार्मासिस्ट का आप देख सकते हैं यहाँ दो पोस्ट आई हुई हैं, एक पोस्ट है अनरिजर्व्ड के लिए और एक पोस्ट है एससी कैटेगरी वाले पर्सन्स के लिए। देखा जाए यहाँ पर एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या पूछा गया है, तो बहुत ही मिनिमम यहाँ पर क्वालिफिकेशन मांगा गया है। Diploma इन फार्मेसी वाले स्टूडेंट्स से लेकर मास्टर्स वाले स्टूडेंट भी यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। तो Diploma हो गए, बैचलर हो गए और मास्टर्स के स्टूडेंट्स यहाँ अप्लाई कर सकते हैं, पहला। दूसरा क्या होना चाहिए आपके पास वेस्ट बंगाल पीसीआई में, यानी वेस्ट बंगाल के फार्मेसी काउंसिल ऑफ इंडिया में आपका रजिस्ट्रेशन होना अनिवार्य है। फिर बात करते हैं weightage will be given for the higher qualification. जिस कैंडिडेट का क्वालिफिकेशन सबसे ज्यादा रहेगा उन्हें ज्यादा मार्क्स मिलेंगे यहाँ पर, मतलब मास्टर्स वाले स्टूडेंट्स के लिए ये बहुत ही बेनिफिशियल है। फिर बात करते हैं किस तरीके का क्वालिफिकेशन, किस तरीके का एक्सपीरियंस इन्होंने मंगाया है, तो आपको बंगाली आना चाहिए, बंगाली आपको ये लैंग्वेज आपको आना चाहिए। दूसरा बात करें कंप्यूटर का स्किल होना चाहिए जिसमें एमएस ऑफिस और इंटरनेट इन्होंने इंक्लूड किया है। चलिए नेक्स्ट आए, जो सबसे इंपॉर्टेंट और सबसे ज्यादा ध्यान देने वाली बात है, सिर्फ और सिर्फ वही कैंडिडेट्स यहां अप्लाई कर सकते हैं जिनका रेसिडेंशियल वेस्ट बंगाल से बिलोंग करता है, जो वेस्ट बंगाल में रहने वाले हैं सिर्फ वही यहां अप्लाई कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट आते हैं, क्या रहा हमारे पास, एज लिमिट की बात कर रहे हैं। एज लिमिट इन्होंने बताया 18 ईयर मिनिमम एज और 14 ईयर मैक्सिमम एज के कैंडिडेट्स ही यहां पर अप्लाई कर सकते हैं।
इनके सैलरी की बात किया जाए तो 22,000 पर मंथ की सैलरी इन्होंने यहाँ पर डिजाइन किया है। चलिए देखते हैं और क्या इंपॉर्टेंट आ रहा है, किस तरीके से आपको अप्लाई करना है ये समझ लीजिए। उसके पहले ये समझ लीजिए किस तरीके का मार्क्स यहाँ पर हो सकता है, किस तरीके का सिलेक्शन हो सकता है। तो पहले बता दिया, appropriate marking against marked obtained in diploma, bachelor और मास्टर्स इन फार्मेसी। ठीक है, आपके जो मार्क्स एकेडमिक रिजल्ट है इसके हिसाब से आपको मार्किंग मिलेंगे। फिर एक कंप्यूटर टेस्ट होगा जो जिनमें आपको क्वालिफाई करने के लिए 50% मार्क्स ऑब्टेन करना होगा। क्वालिफिकेशन मार्क्स यहाँ पर 50% रहेगा। चलिए नेक्स्ट आते हैं कैसे आपको अप्लाई करना है। तो इस नोटिफिकेशन के लास्ट में इन्होंने एक एप्लीकेशन फॉर्मेट दिया है। ये देखिए, एक एप्लीकेशन फॉर्मेट इन्होंने दिया है जिसे आपको फील करना है प्रॉपर तरीके से। हर एक पॉइंट यहां पर आपको मेंशन करना है बिना किसी गलती के। और इस बायोडेटा फॉर्मेट को आपको जितने भी यहाँ डॉक्यूमेंट्स मांगे गए हैं उनके साथ आपको यहाँ पर अटैच करना है और अटैच करके इनके एड्रेस पर आपको कुरियर करना है। ये बात का ध्यान रखेंगे। यहाँ आपको ऑनलाइन एप्लीकेशन नहीं करना है, यहाँ आपको अपने डॉक्यूमेंट्स और ये जो बायोडेटा आपका फॉर्मेट होने जा रहा है इसे आपको फिल करके इनके एड्रेस तक आपको पोस्ट करना पड़ेगा बाय द इंडियन पोस्ट. किसी दूसरे मेथड से ये एक्सेप्ट नहीं करेंगे, पहले ही इन्होंने बता दिया। तो देखते हैं क्या क्या आपको यहाँ पर अटैच करना है, इस एनवलप में आपको क्या क्या डालना है। तो सबसे पहला जो यहाँ एप्लीकेशन फॉर्म है ये इसे आपको अप्लाई करना है, एप्लीकेशन फॉर्म को आपको फिल करना है। और इस बात का ध्यान रखेंगे जो आपका एप्लीकेशन फॉर्म रहेगा वो आपके एरिया के CMOH द्वारा साइंड रहे प्रॉपर तरीके से। और इसके बाद आपको अपना अटैच्ड फोटोकॉपीज यहाँ पर अटैच करना है, जो आपके जितने भी मार्कशीट हैं 10th के, 12th के मार्कशीट, और आपके अगर आपने बैचलर्स किया है तो बैचलर्स के, Diploma है तो Diploma, और मास्टर्स है तो मास्टर्स का आपको मार्कशीट यहाँ पर अटैच करना है, उनके फोटोकॉपीज अटैच करेंगे, ध्यान रखना है। चलिए और क्या आ रहा है, एनवलप में आपको सबसे ऊपर अपना नाम मेंशन करना है और दूसरा किस पोस्ट के लिए आपने अप्लाई किया है ये आपको मेंशन करना है। चलिए अब इसके बाद आते हैं इसके इंपॉर्टेंट पॉइंट पर। यहां क्या बताया इन्होंने, आपको ये बैंक डिटेल दिया गया है। इस बैंक डिटेल पर जाकर आपको एप्लीकेशन फीस पे करना है। एप्लीकेशन फीस पे करेंगे, कितना रहेगा application fees? Hundred rupees for the unreserved categories and fifty rupees for the reserved categories. चाहे किसी भी रिजर्वेशन कैटेगरी से बिलोंग करें आपको फिफ्टी रुपीज पे करना है। इस एड्रेस पर या इस बैंक डिटेल्स पर जाकर आपको यहाँ पर एप्लीकेशन फिल करना है, यहाँ पर आपको फीस पे करना है और इसके बाद इनका जो रिसिप्ट आ रहा है इस पेमेंट रिसिप्ट का एक कॉपी भी आपको अपने एनवलप में इंक्लूड करना है और इन सभी डॉक्यूमेंट्स को आपको इनके एड्रेस तक पहुंचाना है, जो है Office of the Chief Medical Officer of Health and Member Secretary D H and F W S, Karnajora, Raiganj district, Uttar Dinajpur, pin code है seven double three one three zero. इस एड्रेस पर आपको भेजना है और लास्ट डेट क्या रहने जा रहा है, six March 2023 within 4 PM। इस समय के पहले उस एड्रेस तक आपका डॉक्यूमेंट्स पहुंच जाना चाहिए। अगर नहीं पहुंचेगा तब आपको एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा। इस बात का ध्यान रखेंगे। तो 6 तारीख है तो मानकर चलते हैं 4 से 5 दिन तो लग ही जाता है उस एड्रेस तक पहुंचने के लिए, तो कोशिश करें 4 से 5 दिन पहले ही पहुंचा दें। आप रजिस्टर्ड स्पीड पोस्ट या कुरियर द्वारा भी यहां पर अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन बाय हैंड यहां पर नहीं लिया जाएगा। अब देखिए सिलेक्शन के लिए दूसरा क्राइटेरिया इन्होंने क्या बताया, जैसे ही आपका एप्लीकेशन रिसिप्ट होगा सबसे पहले ये एक शॉर्ट लिस्ट बनाएंगे, जितने कैंडिडेट्स आए उन सभी को शॉर्ट लिस्ट किया जाएगा और जो शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट्स रहेंगे सिर्फ उन्हें ही इन्फॉर्म किया जाएगा नेक्स्ट फर्दर स्टेप के लिए, जिसमें कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट रहेगा या इंटरव्यू टेस्ट। तो यहाँ फार्मासिस्ट के लिए क्या बताया गया है, कंप्यूटर स्किल टेस्ट होने जा रहा है। तो जितने भी हमारे रजिस्टर्ड या जितने भी हमारे शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट्स रहेंगे सिर्फ उन्हें ही फर्दर कॉल आएंगे कंप्यूटर स्किल टेस्ट के लिए। क्लियर है? चलिए इन सभी पॉइंट्स को जरूर से याद रखना है, हर एक तरीके को आपको ध्यान रखना है, किस तरीके से आपको यहाँ एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना है, कैसे आपको पोस्ट करना है और किसी भी तरीके के गलती से आपको बचते हुए चलना है। क्लियर? होप सो आपको हर एक पॉइंट समझ आ गया होगा कैसे आपको अप्लाई करना है, किस तरीके का यहाँ पर प्रोसेस होने जा रहा है। और ऐसे ही नए जॉब अपडेट्स से अपडेट होने के लिए GDC eTUTOR के साथ जुड़े रहिए। Stay tuned with GDC eTutor। मिलते हैं एक नए जॉब रिलेटेड अपडेट के साथ। Thank you all.